उसे pawan singh के वीडियो को टैग करते हुए कहा कि देखिए तो pawan singh है तो बंगाली महिलाओं के बारे में अभद्र टिप्पणियां करता है, अश्लील टिप्पणियां करता है, ऐसे भी आसनसोल से वो लड़ना चाहता भी नहीं था। उसकी तो पहली पसंद आरा थी, आरा से वो लोकसभा का चुनाव लड़ना चाहता था। और जब डील पक्की हो जाएगी तो Akshara Singh का नाम आधिकारिक रूप से घोषित कर दिया जाएगा आसनसोल सीट के लिए। आलाकमान ने कहा हो pawan singh से कि पहले ये झगड़ा सुलझाओ तब टिकट पर विचारण होगा। तो jyoti singh को देखिए, jyoti singh तो गैर राजनीतिक है, उसका तो राजनीति से लेना देना नहीं है। उस
जी नमस्कार, आप देख रहे हैं EK News24, मैं वेद सिंह। जैसा कि आप सभी को पता है कि pawan singh और jyoti singh का मैटर जो है वो अब जाकर सुलझ चुका है और कहीं ना कहीं ऐसी भी बातें आ रही हैं कि तेरह तारीख को आरा के कोर्ट में pawan singh मौजूद होंगे और जो उनका जो मुद्दा था वहाँ से समाप्त होता हुआ दिखेगा। तो कहीं ना कहीं ऐसा भी खबर आ रहा है क्योंकि अभी चुनावी माहौल भी है और pawan singh को टिकट मिला था आसनसोल से, लेकिन कुछ ही समय बाद वो आसनसोल से टिकट रिटर्न कर चुके हैं। और भी बहुत सारी बातें हैं, तो इन सब बातों पे बातें करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं ex IPS officer Amitabh Das ji. जी पहले तो स्वागत है सर आपका।
जी धन्यवाद आपका।
आ, जैसे कि मेरा आपसे पहले भी सर इस टॉपिक पे बात हो चुका है, आसनसोल से टिकट मिल चुका था pawan singh को, लेकिन उसके कुछ ही समय बाद वो टिकट रिटर्न भी कर दिए। क्या लगता है सर?
अब टिकट रिटर्न किया pawan singh ने तो ऐसा तो नहीं कि अपनी मर्जी से किया। टिकट तो एक तरह से भाजपा आला कमान ने उसे छीन लिया और छीनने की वजह भी जग जाहिर है, क्योंकि जहां pawan singh को टिकट दिया गया तो तृणमूल कांग्रेस जो है बंगाल में जिसकी सरकार है, तृणमूल कांग्रेस बिल्कुल pawan singh के खिलाफ हाथ धो के पड़ गई। और जो तृणमूल कांग्रेस के लीडर हैं बाबुल सुप्रियो, जो बंगाल में मंत्री हैं, तृणमूल कांग्रेस की राज्यसभा एमपी हैं सागरिका घोष, इन सब ने ट्वीट किया और ट्वीट करके कहा, उसे उसे pawan singh के वीडियो को टैग करते हुए कहा कि देखिए तो pawan singh है तो बंगाली महिलाओं के बारे में अभद्र टिप्पणियां करता है, अश्लील टिप्पणियां करता है, बंगाली महिलाओं को माल बोलता है और क्या-क्या बोलता है, बंगाल से सोतनिया लाइव और इस तरह की चीज़ें। और इस तो इतना बड़ा वो मुद्दा हो गया कि जो भाजपा का आला कमान है नरेंद्र मोदी और अमित शाह, वो आला कमान सख्ते में आ गया, क्योंकि भाजपा को ये डर हुआ कि देखिए पश्चिम बंगाल से बयालीस सीटें हैं लोकसभा की, और यदि pawan singh का मुद्दा तूल पकड़ लेता और तूल पकड़ा ही जाता विरोधियों के द्वारा, तृणमूल कांग्रेस के द्वारा खासकर, और बंगाली महिलाओं की अस्मिता को एक मुद्दा बना लिया जाता, तो pawan singh के चक्कर में भाजपा को कई सीटों का नुकसान हो जाता। तो इसलिए आनन फानन में कहा गया pawan singh को टिकट वापस करने के लिए। अब चूंकि भाजपा आलाकमान ने खुद टिकट दिया था तो खुद वापस लेना थोड़ा अटपटा लगता, तो उसको कहा गया कि आप वापस कर दीजिए। जबकि एक ही दिन पहले ऐसा वीडियो भी वायरल हुआ था कि pawan singh जिम में हैं, व्यायाम कर रहे हैं और उसी समय मोबाइल पर उनको खबर मिलती है उसको कि टिकट मिल गया है, तो बड़ा खुश होता है, अपने साथियों से गले मिलता है, बजरंग बली से आशीर्वाद लेता है, ये वो। तो खैर ये तो एक तरह से पर्दा गिर गया, pawan singh तो अब आसनसोल से नहीं लड़ेगा, ऐसे भी ऐसे भी आसनसोल से वो लड़ना चाहता भी नहीं था। उसकी तो पहली पसंद आरा थी, आरा से वो लोकसभा का चुनाव लड़ना चाहता था, लेकिन आरा से जो मौजूदा सांसद हैं आर के सिंह भाजपा के हैं, उनका खूंटा मजबूत है तो pawan singh नहीं हटा सका। अब देखिए, अब बात आ रही है कि अब तक आसनसोल से भाजपा ने नया प्रत्याशी तो घोषित किया नहीं है। अब उसमें कई नाम जो है, उसमें एक नाम Akshara Singh का भी है, है ना, जो कि कुछ भोजपुरी फिल्मों की गायिका है, अभिनेत्री है और pawan singh के साथ भी pawan singh की पूर्व प्रेमिकाओं में शुमार किया जाता है और pawan singh से इधर बन भी नहीं रही थी उसकी, pawan singh से ब्रेकअप हो चुका था Akshara Singh का। और Akshara Singh की भी कुछ राजनीतिक मतलब महत्वाकांक्षाएं तो रही ही होंगी, क्योंकि उसने हाल में कुछ महीने पहले जन सुराज ज्वाइन किया था, जो प्रशांत किशोर का एक मतलब अभी राजनीतिक पार्टी तो नहीं कहेंगे, एक संगठन है जन सुराज, एक अभियान है, तो उसे जन सुराज अभियान किया था। तो मुझे जैसा लगता है, मेरी जो राजनीतिक समझ है कि अभी बातचीत चल रही होगी भाजपा की, दोनों तरफ से कुछ शर्तें होंगी, कुछ ये होगा, और जब और जब डील पक्की हो जाएगी तो Akshara Singh का नाम आधिकारिक रूप से घोषित कर दिया जाएगा आसनसोल सीट के लिए। जी।
आ, सर जैसा कि आ, अभी तो लेकिन क्लियर हुआ नहीं है कि Akshara Singh को ही मतलब वहाँ से टिकट मिलेगा, ये सूत्रों के हवाले से ऐसा खबर आ रहा है। अगर बात की जाए Akshara Singh और pawan singh का, तो कहीं ना कहीं पिछले अगर कुछ पन्ने उनके लाइफ के अगर पलट के देखे जाएँ तो दोनों के बीच कुछ एक रिलेशन भी था, जिसके कारण बहुत सारी बात विवाद भी हुई थी। अगर वो फिर से Akshara Singh अगर BJP में अगर आती हैं और pawan singh भी BJP में है, तो फिर ज्योति का क्या?
अब, अब ये तो बहुत नए नए समीकरण बनते हैं। देखिए jyoti singh, मैं दर्शकों को बताऊं कि pawan singh की बीवी है और कुछ समय से आरा कोर्ट में दोनों का तलाक का मुकदमा चल रहा है और बीच में तो दोनों में भी काफ़ी कड़वाहट आ गई थी। jyoti singh कह रही थी कि pawan singh का अंदरूनी बीमारी है, pawan singh कह रहा था कि jyoti singh के पेट में गोली का निशान है, मतलब झगड़ा बहुत नीचे स्तर तक चला गया था। लेकिन फिर अभी 20-25 दिन पहले बहुत नाटकीय तरीके से दोनों एक हुए और दोनों ने कहा कि हम लोगों ने गिला शिकवा भुला दिया, अब हम लोग एक रहेंगे। उस समय भी ऐसा मुझे लगा था कि शायद राजनीतिक वजह से इनकी सुलह सफाई हुई है। हो सकता है भाजपा आला कमान ने ने कहा हो pawan singh से कि पहले ये झगड़ा सुलझाओ तब टिकट पर विचारण होगा। तो jyoti singh को देखिए, jyoti singh तो गैर राजनीतिक है, उसका तो राजनीति से लेना देना नहीं है। उसकी तो समझदारी इसी में होगी कि तेरह तारीख को आरा कोर्ट में जब वो लोग तलाक का मुकदमा वापस लेते उसका हंसी खुशी से रहे, है ना। और उसको क्या मान लीजिए Akshara Singh का एक समय में था ही pawan singh से कोई अफेयर था, तो अब वो बीती बात हो गई, अब लोगों को आगे बढ़ना चाहिए। जब jyoti singh ने शादी की होगी pawan singh से तो थोड़े उसको नहीं मालूम होगा Akshara Singh के साथ pawan singh के संबंध मालूम होगा ही। तो उसको आगे बढ़ना चाहिए, मूव ऑन करना चाहिए। और pawan singh किस पार्टी, और ये आपने कहा कि pawan singh BJP में है, तो यहाँ तो कोई चीज़ अस्थायी नहीं है। pawan singh को हो सकता है, मतलब एक बात मैं कहूँ, यदि आरा से राजद टिकट दे दे तो फिर वो तेजस्वी जिंदाबाद करने लगेगा। या राजनीति में कोई अस्थायी दुश्मन और अस्थायी दोस्त नहीं होता।
जी आ, सर मैं ज़्यादा लंबा नहीं आपसे आ, मतलब क्वेश्चन करूंगा। मेरा अंतिम क्वेश्चन रहेगा कि जैसे कि यहाँ भी सूत्रों के हवाले से खबर आ रही थी, क्योंकि तृणमूल कांग्रेस की तरफ से आसनसोल के लिए प्रत्याशी हैं शत्रुघ्न सिन्हा और उनके सामने BJP ने pawan singh को उतारा था, तो इस बीच ऐसी भी बातें हमारे सामने आ रही थी कि दो बिहारियों को सामने लाने की साजिश की जा रही है। तो क्या लगता है कि शत्रुघ्न सिन्हा के खामोश वाले डायलॉग से क्या pawan singh खामोश हो गए?
नहीं नहीं, pawan singh को शत्रुघ्न सिन्हा ने खामोश नहीं किया, pawan singh को तृणमूल कांग्रेस के बाबुल सुप्रियो और सागरिका घोष ने खामोश किया। क्योंकि खामोश वाला डायलॉग तो बहुत पुराना है शत्रुघ्न सिन्हा को। यदि खामोश होना होता तो मतलब चुनाव में जब घोषित हुआ था pawan singh का नाम, उसी समय वो खामोश हो जाते, लेकिन उस समय तो खुश थे। देखिए, मैं दर्शकों को बताऊं कि आसनसोल जो है बंगाल का चुनाव क्षेत्र है, तो बंगाल में, लेकिन यहाँ यूपी बिहार वाले बड़ी संख्या में हैं, खास के भोजपुरी भाषा भाषी लोग, क्योंकि आसनसोल में कोयला का खदान वगैरह है तो उसमें मजदूरी करने बहुत लोग बाहर से जाते थे। और सच तो ऐसा है कि वहाँ बंगला भाषी लोगों से ज़्यादा संख्या हिंदी भाषी लोगों की है। तो यही सोच के ममता बनर्जी ने भी वहाँ से जो उपचुनाव हुआ था 2022 में, उसमें शत्रुघ्न सिन्हा को उतारा था, बिहारी बाबू के रूप में जिनकी पहचान है, और पटना साहिब से एमपी भी रह चुके हैं और जीत भी हासिल की शत्रुघ्न सिन्हा ने। तो अगर आप सीनियरिटी के हिसाब से देखें तो Akshara Singh और शत्रुघ्न सिन्हा या Akshara Singh और pawan singh, इन लोग की सीनियरिटी में कोई तुलना नहीं है, क्योंकि जब इन लोग का जन्म भी नहीं हुआ था pawan singh या Akshara Singh का, तब से शत्रुघ्न सिन्हा फिल्मों में है, काफ़ी सीनियर है। अब तो उन्होंने फिल्मों में ऐसे काम करना छोड़ भी दिया, अब तो उनकी बेटी आती है, काम करती है। तो हाँ, ये बात सही है कि भाजपा के आला कमान के दिमाग में कहीं ना कहीं ये बात होगी कि एक बिहारी अभिनेता है तो चलो इसको एक, जैसे लोहा लोहा को काटता है, वही बात हुई होगी कि बिहारी अभिनेता है तो चलो इसके खिलाफ एक बिहारी अभिनेता को खड़ा कर दो, या एक बिहारी अभिनेता है तो चलो इसके खिलाफ किसी बिहारी अभिनेत्री को खड़ा करो। तो ये तो बात है ही।
जी, जानकारी के लिए धन्यवाद सर। तो जैसा कि अभी आपने सुना, हमारे साथ जुड़े हुए थे पूर्व आईपीएस ऑफिसर अमिताभ दास जी। इनका कहना था कि जो pawan singh जो आसनसोल से जो टिकट को रिटर्न किए हैं उसके पीछे बहुत सारी बातें भी हमारे सामने आ सकती हैं। अभी थोड़ा सा इसके लिए इंतज़ार करना पड़ेगा, क्योंकि सूत्रों के हवाले से ऐसा भी खबर आ रहा है क्योंकि pawan singh को शायद मनचाहा सीट ना मिलने के कारण उन्होंने वो टिकट को रिटर्न कर दिया है। क्योंकि अभी भी जैसा कि आ, सर ने कहा कि उनको तो चाहिए था आरा का सीट, लेकिन उन्हें आसनसोल से मिला था, तो कहीं ना कहीं हो सके तो मन में कुछ नाराज़गी भी हो सकती है। और भी ऐसे तमाम खबरें देखते रहने के लिए आप देखते रहिए Eknews24। मैं बेसिंग।